हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत। आज के इस वीडियो में बात करेंगे भारत के सबसे बड़े पुल और ब्रिज की, जो कि assam के bogibeel में बना है। दोस्तों, ये देश का सबसे बड़ा पुल है और विश्व के कई बड़े ब्रिज में से ये शामिल हो चुका है। दोस्तों, pm modi द्वारा मंगलवार को इसका उद्घाटन कर दिया गया और इसे बनाने में 16 साल लग गए भारत के इंजीनियर्स को। दोस्तों, ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर बना ये ब्रिज दुनिया के सबसे शानदार ब्रिज में से एक माना जाता है। जैसा कि आप अभी तस्वीर में देख रहे हैं कि इसकी बनावट काफी ज्यादा शानदार है। मंगलवार को इसका उद्घाटन पीएम narendra modi द्वारा किया गया। और आपको बता दूं दोस्तों, इसके निचले सिरे पर तो ट्रेन दौड़ेगी और उसके ऊपर गाड़ियां। दोस्तों, इसको इस प्रकार इंजीनियर द्वारा बनाया गया है कि इसके ऊपर से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से भी ट्रेन को गुजारा जा सकता है और वाहनों की तो गति का क्या कहना। दोस्तों, ये इंजीनियरिंग की महामिसाल है भारत में बना ये पुल। दोस्तों, ये पुल की लंबाई है 4.94 किलोमीटर, जो कि काफी ज्यादा है क्योंकि ये नदी के ऊपर बना है इसलिए। और दोस्तों, ये पुल सात पॉइंट सात तीव्रता का भूकंप तक झेलने के लिए बनाया गया है और साथ-साथ बड़ी आपदाओं का सामना भी कर सकता है। इंजीनियरिंग की महामिसाल प्रस्तुत करता है ये और भारत के लिए एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ब्रिज बनाया गया है क्योंकि इससे कई सारे फायदे होने वाले हैं। दोस्तों, ये पुल ब्रह्मपुत्र घाटी के उत्तरी व दक्षिणी सिरे को जोड़ता है। पहले धेमाजी और डिब्रूगढ़ की 500 किलोमीटर की दूरी तय करने में 34 घंटे लग जाते थे, लेकिन इस पुल के निर्माण के बाद और इसके बाद ये सफर जो कि 500 किलोमीटर लंबा था वह सिर्फ 100 किलोमीटर का रह गया है और 34 घंटे की दूरी 3 घंटे में बदल गई है। दोस्तों, ये काफी ज्यादा बड़ा प्रॉफिट है हर दृष्टि से, चाहे वे व्यापारिक दृष्टि हो या फिर आम नागरिक की सुविधाओं की। दोस्तों, ये पुल एक इंजीनियरिंग की मिसाल है। 22 जनवरी 1967 को पूर्व सीएम देवगौड़ा ने इसकी नींव रखी थी दोस्तों। और आपको बता दूं कि 21 अप्रैल 2002 को वाजपेयी सरकार में इसका काम शुरू किया गया। उसके बाद आज इसका उद्घाटन, उद्घाटन मंगलवार को किया गया। तो दोस्तों, आपको, आपने तस्वीरों में इस पुल की फोटोज देखी होगी। तो दोस्तों, आप मुझे बताइए कि आपको कैसी लगी। दोस्तों, आप मुझे कमेंट में जवाब दीजिए और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें ताकि ऐसी और भी इंटरेस्टिंग अपडेट्स आपको देता रहूंगा। और दोस्तों, चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगी। दोस्तों, अगले वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा, जब तक के लिए thank you दोस्तों।